आप सभी को नमशकार 45 साल से उपर की उम्र के लोगों के लिए आज से दिल्ली में एक स्पेशल अभियान शुरू किया जा रहा है जिसका नाम है जहाँ वोट वहाँ वैक्सिनेशन इस अभियान के तहट हमारा उद्देश्य है धे है अबजेक्टिव है हमारा गोल है कि चार हफ़ते के अंदर अगर वैक्सिन की कमी नहीं हुई जो कि मुझे लगता नहीं क्योंकि 45 साल से उपर की उम्र के लिए फिलहाल वैक्सिन के अंदर सरकार उपलब्द करवा रही है अगर वैक्सिन की कम् MICH न हुई तो इस अभयान के तहट चार हफ़तों में 45 साल से उपर की उम्र के हर व्यक्ति को दिल्ली में वैक्सिन लगा दी जाएगी दिल्ली में लगवग 56 लाख लोग हैं 45 साल से उपर की उम्र के 57 लाख इस में से 27 लाख लोगों को पहली डोज लगाई जा चुकी है 30 लाख लोग बचे इन 30 लाख लोगों को अब पहली डोज लगानी है अब दिक्कत ही आ रही है कि जितने हमने दिल्ली में वैक्सिनेशन सेंटर्स खोले हैं 45 साल से उपर की उमर के लोग उसमें बहुत कम आ रहे हैं अपने से लोगों का बहुत कम आना हो गया जिसकी वजह से काफी समय खाली रहते हैं काफी दवाई बच जाती है उसके मद्दे नजर ये तै किया गया कि लोगों की इंतजार किये विना अब हमें लोगों तक जाना बढ़ेगा अब हमें लोगों के घर घर जाना पड़ेगा तो इस अभियान के तहत हम लोगों के घर घर जाएंगे क्या है ये अभियान इस अभियान के तहत हम लोगों को जाके कहेंगे कि जहां आप वोट डालने जाते हो इस पूरा खाका की इस तरह से बनाया गया इस पूरे अभ्यान का आज से दिल्ली के 70 वाड के अंदर ये शुरू किया जाएगा दिल्ली में 272 वाड हैं और 2 विधानसवाएं ऐसी हैं जहां पर वाड नहीं है तो मोटे मोटे तॉर पर अगर वहां भी चार-चार मानने तो 280 वाड मान लीजिए आप दिली में मोटे मोटे तौर पे 280 वाड है हर हफते 70-70 वाड के अंदर ये अभियान चलाए जाएगा इस हफते 70 वाड के अंदर अगले हफते 70 वाड के अंदर तो एक तरह से 4 महीने के अंदर ये पूरा अभियान कम्प्लीट हो जाएगा तो आज जिन सत्तर वार्ड्स के अंदर इसकी शिरुवात की जा रही है आज पहला दिन है आज वहां के बीलो को बूथ लेवल आफिसर को उन सत्तर वार्ड्स के बूथ लेवल आफिसर की ट्रेनिंग की जा रही है ये booth level officers अगले दो दिन तक अपने अपने booth में हर घर में जाएंगे हर घर में जाके उनसे पूछेंगे आपके घर में 45 साल से उपर की उम्र के कौन है उनके पास voter list भी होगी, voter list से भी पता चल जाता है 45 साल से उपर के कौन है लेकिन मान लिजे किसी का vote नहीं भी बना हुआ तो उस booth में आने वाले सभी घरों को cover किया जाएगा हर घर में जाके पूछेंगे आपके घर में 45 साल से उपर के कौन है क्या उनको vaccine लग चुका है अगर उन्हें vaccine नहीं लगा है तो वो उन्हें vaccination लगवाने का slot दे के आएंगे कि आप polling station पे इतने बज़े आके अपना vaccine लगवा लिजेगा तो अलग-अलग लोगों को अलग-अलग slots मिलते जाएंगे जो लोग बिलकुल ही मना कर देंगे कि हमें vaccine नहीं लगवानी तो booth level officer उनको मनाने के कोशिश करेंगे उनको बैठ के मनाने के कोशिश करेंगे vaccine लगवा लिजेए करोना के खिलाफ यही एक effective उपाए है और केवल booth level officers नहीं जा रहे हैं इसमें team बनाई जा रही है तो दो तीन तीन लोगों की हर booth level officer के साथ civil defense volunteers को भी लगाया जा रहा है तो दो दो तीन तीन लोगों की team जाएगी हर एक के घर पे और उनको slots देके आएगी तो आज booth level officers की training हो रही है कल ये लोग अपने अपने booth पे जाएंगे घर घर में जाएंगे और परसों के slots देके आएंगे परसों भी जाएंगे अगले दिन के slots दो दिन booth level officers घूम के अपना booth complete कर देंगे और ये वाले दो दिन के अंदर अगले दो दिन के अंदर वो उनको vaccination लगेगा फिर हम ये देखेंगे कि जिन जिन को हमने slots दिया था वो सब vaccination लगवाने के लिए आए की नहीं आए जो जो लोग नहीं आए उनके घर में दुबारा जाएंगे दो round लगेंगे उनके घर में दुबारा जाएंगे और उनको कहेंगे कि please आईए वैक्सिन लगवाईए और अगले दो दिन उनके घर में भी complete किया जाएगा तो पांच दिन की cycle सतर वाड में पांच दिन की cycle ये चलेगी और फिर अगले हफ़ते फिर अगले सतर वाड के अंदर तो इस तरह से ये पूरी दिल्ली को एक साथ कार्पिट उसकी तरह कवर करने का पूरा प्लैन बनाया गया है चार हफ़ते के बाद हम अधिकारिक तोर पे कह पाएंगे कि दिल्ली में जो जो लोग 45 साल की उम्र के उपर वैक्सिन लगवाना चाहते थे हमने उनके घर जा जाके उनको इन्वाइट करके वैक्सिन लगा दिये जो जो लोग आना चाहेंगे हमने खूब सारी इरिक्षा का इंतजाम किया है लोगों को घरों से वैक्सिनेशन सेंटर तक पोलिंग सेंटर तक लाने के लिए ए रिक्षा का पूरी दिल्ली में इंतिजाम कर रहे हैं जो जो लोग आना चाहेंगे उनको उनके ए रिक्षा के जरीए उनको लाए जा सकता है तो ये एक तरह से चार हफ़ते में हम ये कह पाएंगे कि पूरी दिल्ली में 45 साल से उपर की उम्र के लोगों को फर्स्ट डोज लग चुकी है इसके बाद तीन महीने बाद जो भी केंदर सरकार की एक्सपर्ट्स की गाइडलाइन है कि अगली वैक्सिन जब भी लगनी है तो दो महीने तीन महीने बाद एक ये दूसरा राउंड दुबारा इसी तरह से पोलिंग सेंटर के उपर चलाएंगे और दूसरी वैक्सिन भी इसी तरह से एक महीने के अंदर हम पूरी दिल्ली को लगा देंगे जब हमारे पास 18 से 44 साल की उम्र के लोगों की परियाप्त मातरा में वैक्सिन आ जाएगी तो इसी तरह से दो राउंड करके पूरी दिल्ली के दो राउंड करके दो महीने के अंदर हम 18 से 44 साल की उम्र के बच्चों को लोगों को भी युवाओं को भी हम वैक्सिल लगा देंगे तो मैं आज सबसे अपील करता हूँ कल से बूथ लेवल ऑफिसर्स हमारे उनकी टीम आपके घर पे आएगी और सब लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं सबसे अपील है जब आपके घर में आए आप उनका स्वागत भी कीजिएगा और बढ़ चड़ के वैक्सिन लगवाईए क्यों कर दो दो जाएगी और बहुत में आपके जापके वैक्सिन लगवाईए क्यों आपके प्याप्सिन लगवाईए.